Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों इस हफ्ते जो सबसे बड़ी न्यूज आई वो थी ethereum के ETF अप्रूवल्स। ओके, तो बिटकॉइन का ETF अप्रूवल हुआ कुछ महीने पहले, हम लोगों ने देखा बिटकॉइन में एक अच्छा खासा मूव आया। अब ethereum अप्रूव हुआ है तो भैया तुम एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ethereum में काफी अच्छा मूव आएगा, और लास्ट कुछ समय में हम लोगों ने ethereum में वो मूव देखा भी है। ओके, एक बार चलते हैं ethereum के चार्ट के ऊपर, लेकिन यार यू नो शुरुआत बिटकॉइन से होती है, सो वो पहले खत्म करें फिर जाते हैं। लेकिन सिर्फ ethereum पे बात खत्म नहीं हो रही, बात है ethereum के ETF अप्रूवल से किन छोटे altcoins को जो है वो मोमेंटम मिलने वाला है। ओके, कौन से ऐसे टोकन्स हैं जो इजीली हमें three x to four x gains दे सकते हैं, वो समझेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए क्विकली स्टार्ट करते हैं बिटकॉइन से। सो मेरे भाई बिटकॉइन तुम देख सकते हो, हम लोग जो है वो क्लोज टू $72,000 लगा के आए। ओके, बहुत से लोग मेरे जैसे भी कुछ थे ओके जो 45,000 का वेट करे, बट तुम्हें हमेशा पता है यार कि 45,000 जो है वो अल्टीमेट बाइंग है, लेकिन हम लोग यहीं पे बाय करना शुरू कर रहे थे क्योंकि तुम्हें एग्जैक्ट बॉटम नहीं चाहिए। ओके, तुम पिछला वीडियो देखोगे तो हमने यहाँ बाय किया, हम लोगों ने सोलाना बाय किया, मैंने सारे टोकन जितने भी बाय किए तुम्हें बताए थे, और तुम देख सकते हो फिलहाल हम लोग इजीली ओके बिना किसी मेहनत के उन सब टोकन्स में जो है वो 15 से 20% के गेन्स में बैठे हैं। यही कमाल है crypto का, यही कमाल है सब्र का। ओके, सो अब वो लोग जिन लोगों ने वो मूव मिस किया है, सो उनको क्या करना चाहिए मेरे भाई, टेंशन बिल्कुल मत लो। ओके, जैसे ही बिटकॉइन जो है वो 70,000 के ऊपर कैंडल क्लोज कर देगा ना, ये वीकली अगर हम लोग गलती से वहां क्लोज करते हैं, अभी 22 घंटे और है मेरे भाई, हम लोग नहीं रुक रहे, हम लोग 73, 75 क्लोज टू $80,000 हम लोग जाने वाले हैं। मोमेंटम तुम यहाँ देख सकते हो भैया आ रहा है, और ये मोमेंटम जब लास्ट टाइम आया था, या फिर तुम यहाँ पे भी देख सकते हो जब ये मोमेंटम आया था 40 से 70। ओके, हमने यहाँ पे जब ये मोमेंटम देखा तो 25 से ये मोमेंटम हम लोगों को जो है वो 40-50 हजार ऑलमोस्ट डबल, यहाँ अगर तुम देखो तो बयालीस हजार डॉलर, सो बहुत जबरदस्त। और फिर से जब ये मोमेंटम आएगा मेरे भाई, अब कोई भी वेल हो कुछ भी हो, ये रेजिस्टेंस ब्रेक करना बड़ा इजी काम हो जाएगा यहाँ पे। ओके, सो इसीलिए हम लोग जो है वो देखो बिटकॉइन में ट्रेड नहीं लेंगे क्योंकि क्लोज टू 70,000 पे बैठा है। 70,000 से अगर 80,000 पे भी जाता है तो गेन कितने आए, 10%। 10% के लिए पैसा रिस्क नहीं। ओके, बिटकॉइन हमारे इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में है, लेकिन रिस्क अब हम लोग जो ले रहे हैं वो सिर्फ altcoins पे ले रहे हैं क्योंकि वहां पे गेन्स बड़े अच्छे आने। ओके, अब ethereum, क्योंकि ethereum जो है उसका ETF अप्रूवल आया। तुम देख सकते हो 2800 से ethereum ने जो है वो क्लोज टू चार हजार डॉलर्स लगाए। अब टारगेट बड़ा सिंपल है, पांच हजार डॉलर्स उसने टेस्ट नहीं किया था, वो वो टेस्ट करने जाएगा। सो अड़तालीस हजार पचासी जो भी है, फोर्टी एट था, नहीं, फोर्टी एट हंड्रेड पैंतालीस डॉलर्स, ये जो है वो ethereum का टारगेट है। ये इस हफ्ते आए, नेक्स्ट हफ्ते आए, जो भी हफ्ते आए भैया वो बहुत जल्दी आने वाला है। ओके, अब ethereum के पीछे जो इसकी पूंछ चलती है वो है लेयर टू टोकन्स। ओके, सो यहाँ पे अगर तुम देखोगे जो टॉप लेयर टू टोकन है उसमें तुम देख सकते हो matic, IMS, Mantle, Arbitrum, Optimism. Okay, नीचे भी बहुत सारे हैं बट मुझे नहीं लगता कि फिलहाल हमें वहां जाने की जरूरत है क्योंकि रैली जो है ना वो यहाँ से स्टार्ट होती है। ओके, जब तुम मैटिक में बीस परसेंट के या पच्चीस परसेंट के गेन्स देखोगे तुम्हें समझ में आ रहा है कि मैटिक में पच्चीस परसेंट मतलब आर्बिट्रम पंद्रह, बीस, ऑप्टिमिज्म बीस, ये दोनों एक साथ ही चलने वाले। ओके, ये दोनों हो गए। जब ये रैली देंगे फिर मुझे पता है कि भैया आप जो मैटिक में से पैसा निकाल लो, आर्बिट्रम में से, ऑप्टिमिज्म में से निकालो, अब चलो छोटे टोकन्स ढूंढने। सो ऐसे तुम जो है वो मोमेंटम पकड़ते हो, वो मोमेंटम वाले टोकन्स पकड़ते हो। ओके, सो ethereum स्टार्ट हुआ, ethereum को पांच हजार टच करने दो, लेकिन तुम वेट नहीं करोगे कि तब तक, तो यही एक अच्छा मौका है जहां पे हमें ये टोकन्स जो है वो एक्यूमुलेट करने हैं। ओके, और इसमें भी जैसा कि मैंने बोला मैं तीन टोकन्स पे फिलहाल फोकस करूंगा जो लेयर टूज में है। पहला मैटिक, आर्बिट्रम और ऑप्टिमिज्म, तीन टोकन्स। ओके, मेंटल भी अच्छा टोकन है बट यार इन लोगों ने अभी रिसेंटली पता नहीं अगर तुम लोग बायबिट यूजर हो कि नहीं, अब मैंने नॉट कॉइन जो है वो बायबिट पे मूव किया था, वो कुछ लेट वहां पहुंचा, चलो कुछ खास फर्क नहीं पड़ा, बट भाई इन्होंने पचास डॉलर जो है वो ट्रेडिंग बोनस के लिए दिए जिसको तुम एज अ फीस या वो सब यूज कर सकते हो, और तीस डॉलर का उन्होंने जो है वो मेंटल टोकन एयर ड्रॉप किया। अब इतना एयर ड्रॉप किया तो लोग बेचेंगे, तो इसलिए थोड़ा इस पे प्रेशर ज्यादा आएगा, तो इसलिए मैं ये टोकन को स्किप कर रहा हूँ। I am x again जब इतना यूज नहीं होता तो कहाँ करे, राइट। सो ये तीनों टोकन्स जो है वो तुम्हें पता है काफी सारे एप्लीकेशंस जो है वो इन तीन टोकन्स के ऊपर है, सो फंडामेंटली बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग है। अब बात करते हैं टेक्निकली। ओके, सो सबसे पहले भैया मैटिक यूएसडी, सो एकदम अगर तुम यहाँ देखोगे तो मैटिक कहाँ बैठा है ये तुम्हारे सामने है। ओके, बड़ा क्लीन है, 68 सेंट्स या 69 सेंट्स जो है वो उसका सपोर्ट है। पहला टारगेट 93 सेंट्स। ओके, सो यहां से भी अगर तुम देखोगे 73 सेंट्स, चलो हम लोगों ने वेट नहीं किया, हम लोगों ने करंट जोन से भी बाय किया, 27% गेन मिनिमम है, वहां वो रुकेगा नहीं। ओके, फिर तुम देखोगे वो इजीली जो है वो प्रीवियस हाई को तोड़ेगा, क्योंकि अगर ethereum पांच हजार डॉलर्स पे जा रहा है तो डेढ़ डॉलर्स जो है वो मेरा टारगेट है मैटिक के लिए। Okay, hundred percent gains, okay, quick hundred percent gains. इसमें भी एक्चुअली डेढ़ डॉलर ना वो वहां मुझे लगता है सिर्फ विक ही जाएगी। ओके, पहली बार में वो ब्रेक नहीं करेगा। सो मेक श्योर के टारगेट चाहिए तो 1.5 है, लेकिन थोड़ा नीचे बेचो, 1.56 तक बेचो, क्योंकि वहां पे बिक जाएगी, ये रेजिस्टेंस था बड़ा पुराना। ओके, सो इतनी जल्दी इससे छुटकारा नहीं मिलेगा। But again quick hundred percent gains, भैया कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, सो अपनी रिसर्च जरूर करना, तुम्हारे सामने है, सपोर्ट पे बैठा है, टारगेट पे अपने को बेच के निकलना है। ओके, दूसरा टोकन Arbitrum यूएसडीटी, ये बहुत बहुत अंडर वैल्यूड है, बहुत अंडर वैल्यूड। मतलब जितना इसका मार्केट कैप है और जितना इसका फुली डाइल्यूटेड वैल्यूएशन है वो इसके मार्केट कैप से डबल है। तुम हर टोकन को अगर डीफाई लामा पे जाके देखोगे ना, ये मैंने एक्चुअली बहुत बार दिखाया है, बट अगेन वो लोग जो पहली बार ये वीडियो देख रहे हो मेरे भाई, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। ओके, और उसके बाद अगर तुम यहाँ पे देखोगे, अब ये जो है वो चेन्स है, सो इनमें अगर तुम देखोगे ना तो टीवीएल टोकन के हिसाब से, ओके, और भाई बड़ा स्लो है यार, ओके, सो टीवीएल और टीवीएल के हिसाब से मार्केट कैप टू टीवीएल देखोगे ethereum की सात गुना है। ओके, ट्रॉन की 1.13, इसलिए ट्रॉन भी मेरा फेवरेट टोकन है, बट वो लेयर टू नहीं है, वो लेयर वन है। Arbitrum अगर तुम देखोगे तो 1.04, ओके, सो तुम समझ सकते हो कि भैया ये, और optimism भी तुम देखो तो तीन गुना चल रहा है, सो इसीलिए Arbitrum जो है ना वो बहुत अंडर वैल्यूड है। और इसके बाद अगर तुम matic देखोगे तो वो भी क्लोज टू सेवन एक्स है। ओके, सेवन एक्स, सो इसके पास पोटेंशियल बहुत है। ये मैं कहूँ यार लॉन्ग टर्म अभी भी तुम पांच डॉलर से सात आठ डॉलर तक इस टोकन को होल्ड कर सकते हो। फाइनेंशियल एडवाइस अगेन फिर से नहीं है। ओके, बट देख सकते हो एक सेंट से एक पॉइंट बाईस, तो बहुत ही तकड़े गेन्स। और उसके बाद लास्ट टोकन, क्योंकि ये जो है ना ये इनके साथ चलता है। ओके, सो optimism अगर तुम देखोगे तो भाई ये तो एक्चुअली कुछ ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। सो मैं इस चार्ट को थोड़ा क्लीन करता हूँ, तुम देख सकते हो इसने ऑलरेडी तीन डॉलर की रेजिस्टेंस जो है वो जाके टेस्ट करी है। ओके, सो फिलहाल अगर मैं ये चार्ट थोड़ा क्लीन करूं, क्योंकि अगेन अगर तुम देखोगे तो हमेशा इसकी रेजिस्टेंस ये रही है, सो यहाँ पे भी उसको at the end of the day long term target जो है वो नौ साढ़े नौ डॉलर्स या दस डॉलर्स को टेस्ट करना है। फिलहाल ढाई डॉलर्स पे है, पांच सौ परसेंट के गेन्स इस टोकन में जो है वो हम लोग इजीली देख सकते हैं। ओके, और अगेन ये इतना स्ट्रॉन्ग था कि ये अपनी सपोर्ट पे आया ही नहीं। ओके, सो तुम यहाँ देखोगे तो ये हमेशा से इसकी सपोर्ट थी, बट प्रोजेक्ट इतना स्ट्रॉन्ग है कि सपोर्ट पे आया ही नहीं।
सो अब हम लोगों को जो है वो यहाँ लेके चलना पड़ेगा क्योंकि बायर्स ने जो है वो कैंडल इसके नीचे क्लोज नहीं होने दी। सो 2.3 जो है वो हमारा स्टॉप लॉस है, चाहे करंट प्राइस पे बाय करो, I think it's a good price यार, नहीं तो अगर तुम्हें 2.3 पे वापस मौका मिलता है तो वहां बाय करो। टारगेट बड़े क्रिस्टल क्लियर है, चार सवा चार डॉलर्स, और मेरा लॉन्ग टर्म टारगेट यहाँ चाहिए तो अपना इनिशियल इन्वेस्टमेंट निकाल लो अगर तुम्हें डर लगता है, क्योंकि पैसा डबल हो गया। बट ये टोकन इजीली तुम्हें जो है वो 9 से 10 डॉलर्स के करीब मिलेगा। ओके, सो तीनों टोकन्स अच्छे गेन्स तुम इन टोकन्स में देखने वाले हो और ये बहुत अच्छा टाइम है बाय करने का, सो डरू बिल्कुल नहीं। ओके, और अगेन भाई वीडियो पसंद आ रही है तो प्यार दिखाओ थोड़ा, चैनल को भी सब्सक्राइब करो और दोस्तों के साथ भी शेयर करो। ओके, और ओवरऑल बिटकॉइन बिल्कुल स्मूथ है, बड़ा सेफ जगह पे है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है और होपफुली वैसा ही चलेगा। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.